वाटसअप में क्यों आया रेट टिक हम तो जानते हैं हम भी देंटोड़क्सन है आपको वाटसअप के सिंगल टिक डबल टिक और ब्लू टुक के बारे में तो पता आई होगा जहां पर मतलब है सिंगल टिक मतलब आपने जिसको मैसेज किया है वो मैसेज डिलिवर्ड हो गय है लेकिन दोस्तों वाटसअप और सरकार ने एक नया फीचर निकालना है जिसका नाम है रेट टिक इसमें क्या होगा कि अगर कोई मैसेज करता है तो उसके डबल टिक ब्लू टिक के साथ एक रेट टिक लेगा जिससे यह पता चलेगा कि सरकार आप पर रख रहे हैं कि आप कौन से मैसेज कर रहे हैं और कैसे मैसेज कर रहे हैं अगर आप मैसेज सेंट करते हैं तो वह सिंगल टिक डबल टिक ब्लू टिक तो लगता है उसके साथ डबल रेट टिक अगर लग जाता है तो इसका मतलब यह है कि सिरकार एक्टिव हो चुकि आपके एकाउंट पर और आ ऐसा फीचर इसलिए निकाला गया है ताकि फेक मैसेज को फैलने से रोका जा सके क्योंकि आजकल आपको पता है महामारी फैली और बहुत सारे फेक मैसेज जो है वायरल हो रहे हैं लेकिन दोस्तों मैं आपको बता दू कि यह रेट टिक वाला जो मैसेज है यह खुदी एक हुई है हाँ वाटसप ने बहुत सारे फीचर निकाले है जैसे आप किसी को मैसेज फ्रवर्ड करते हैं तो उसकी लिमिट को घटा कर पांस की जिखा एक कर दिया है अब एक से ज्यादा लोगों तक अपनी मैसेज एक बड़ में सेंड नहीं कर सकते स्टेटस लिमिट को हमारी मैसेज नहीं पड़ती वाटसप का जो एंड टो एंड इंक्रिप्शन फीचर है बहुत अच्छा यह फीचर क्या है मैं आपको बताता हूं यह फीचर उस वही पड़ सकता है जिसके पास मैसेज गया है या फिर जिसने किया है पीच में कोई भी थर्ट पाइटी हमार वीडियो अच्छे लेगे तो वीडियो को लाइक कीजिए कमेंट कीजिए शेयर कीजिए चानल सब्सक्राइब कर लिजिए हमावसी फिर मिलते इकसे इंटरस्टिंग विडिक साफ तो तक लिए टेक्टेर गुडबाएं टारस्तो थैंक्यू अम्मीदे इंट्रोड़क्श झाल